हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class 11th miscellaneous exercise chapter 3 की। चैप्टर 3 की मिसलेनियस एक्सरसाइज के क्वेश्चन 1 टू 7 हम कर चुके हैं। अब हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 8 से स्टार्ट। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके क्वेश्चन नंबर 8, 9 एंड 10। देखो, find sine x by two, cos x by two and tan x by two. हमें क्या फाइंड करना है? Sine x by two, cos x by two and tan x by two. If tan x is equal to minus four by three, x in quadrant second. और हमारा जो x है वो कहाँ लाई करता है? सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है, सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है, तभी तो हमारे पास टेन कैसा दे रखा है? नेगेटिव दे रखा है। हम देखते हैं कैसे। Here x is in quadrant second. अगर x हमारे पास सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है तो सेकंड क्वाड्रेंट कहाँ से कहाँ तक है? पाई बाई टू से लेके पाई तक दे रखा है हमारे पास एंगल, ठीक है, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट हमारा कहाँ से कहाँ तक है? पाई बाई टू और पाई तक का है हमारे पास, पाई बाई टू से बड़ा है और पाई से छोटा है हमारे पास। अब देखो हमें किसके लिए निकालना है? X बाई टू के लिए निकालना है। अगर x बाई टू के लिए निकालना है तो इसका एंगल का हाफ कर देंगे, क्या आ जाएगा? X बाई टू। इसका इधर हाफ करेंगे पाई बाई फोर हो जाएगा, इधर इसका हाफ पाई बाई टू हो जाएगा हमारे पास। तो हमारे पास इसकी लिमिट कहाँ से कहाँ तक आ जाएगी? पाई बाई फोर से बड़ी और पाई बाई टू से छोटी आ जाएगी हमारे पास। पाई बाई फोर कितना होता है हमारे पास? सिक्सटी होता है। सिक्सटी और नाइन्टी के बीच में आएगी आपके पास एक्स बाई टू की वैल्यू। <clears throat> देखते हैं कैसे। Sorry, pi by four forty five होता है हमारे पास, फोर्टी फाइव और नाइन्टी के बीच की लेके आनी हमें। Therefore sine x by two, cos x by two and tan x by two are lie in first quadrant. अगर हम पाई बाई फोर देखते हैं तो फोर्टी फाइव और ये क्या हो गया नाइन्टी, फोर्टी फाइव और नाइन्टी कहाँ लाई करेगा? फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर गया। तो ये हमारे पास जो आएंगे sine x by two, cos x by two और टेन एक्स बाई टू, ये तीन किस में लाई करेंगे हमारे पास है फर्स्ट क्वाड्रेंट में। देखते हैं tan x is equal to क्या दे रखा है? Minus four by three. Tan x का हमारे पास क्या फॉर्मूला है? Sec square x is equal to one plus tan square x. ये हमारे पास फॉर्मूला है। सेक्स स्क्वायर एक्स किसके इक्वल है? One plus tan square x के इक्वल है, इज इक्वल टू। अब देखो सेक्स स्क्वायर एक्स निकालने के लिए हमने क्या किया, वन प्लस टेन हमारे पास क्या है माइनस फोर बाई थ्री का whole square is equal to क्या आ जाएगा वन प्लस माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन बाई नाइन। अब एलसीएम लेंगे, नाइन वन जा nine plus sixteen twenty five by nine. Sec square x किसके इक्वल है? ट्वेंटी फाइव बाई नाइन के इक्वल है। सेक्स स्क्वायर का रेसिप्रोकल कर देंगे, क्या आ जाएगा कोस स्क्वायर एक्स, और इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा nine by twenty five. Cos x हमारे पास क्या आ जाएगा, स्क्वायर है, स्क्वायर को उधर लेके जाएंगे रूट हो जाएगा, और रूट होके हमारे पास क्या आ जाएगा प्लस माइनस नाइन का क्या आ जाएगा थ्री और ट्वेंटी फाइव का फाइव। बट हमारे पास सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है। एंगल जब हाफ होगा तब हमारे पास 45 से 90 के बीच में लाई करेगा, बट जो एक्स एंगल है जब तक हमारे पास, तो कहाँ से कहाँ तक लाई करता है, तब तक है सेकंड क्वाड्रेंट में। और सेकंड क्वाड्रेंट में कोस कैसा होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव है, साइन और कोसेक। तो कोस यहाँ कैसा होगा, नेगेटिव, इसलिए हमने क्या ले लिया, cos x is equal to minus three by five, क्योंकि इस सेकंड क्वाड्रेंट में कोस कैसा है, नेगेटिव है। अब देखते हैं हमारे पास कोस एक्स आ गया, कोस एक्स का हमारे पास फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, किसका, कोस टू एक्स का हमारे पास एक फॉर्मूला है क्या, two cos square x minus one, ये फॉर्मूला है हमारे पास। अप्लाई किया हमने, देखो यहाँ टू एक्स था, यहाँ एक्स आ जाएगा। अब ये कोस एक्स है तो एक्स का हाफ क्या हो जाएगा, एक्स बाई टू आ जाएगा, two cos square x by two minus one. हमने क्यों अप्लाई किया है फॉर्मूला, क्योंकि डबल एंगल है हमारे पास एक्स और उसका हमें हाफ करना है। एंगल का हाफ हम कैसे करेंगे, किसी ना किसी तरह फॉर्मूला अप्लाई करके, तो हमने इस फॉर्मूले से अप्लाई किया। Cos x की वैल्यू क्या है, minus three by five is equal to two cos square x by two minus one. Two cos square x by two को इधर, इधर रख लिया, माइनस वन को अपोजिट साइड में लेके जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा one minus three by five, five one जा फाइव, फाइव में से थ्री जाएगा कितना आएगा टू बाई फाइव। तो कोस एक्स की टू कोस स्क्वायर एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, टू बाई फाइव आ जाएगी। Cos square x by two कितना है हमारे पास, cos square x by two, इधर टू था इधर लेके आएंगे डिवाइड में आ जाएगा two by five multiply one by two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा आपके पास one by five. Cos x by two की वैल्यू स्क्वायर था वन बाई फाइव आ गया, स्क्वायर को इधर लेके आएंगे रूट हो जाएगा, वन का रूट क्या आ जाएगा वन और फाइव का रूट एज it is. तो कॉस एक्स की वैल्यू एक्स बाई टू की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास वन बाई रूट फाइव, इसका हमने रैशनलाइजेशन कर दिया, क्या आ जाएगा root five by root five, ऊपर रूट फाइव आ जाएगा और इससे कैंसिल हो जाएगा फाइव आ जाएगा, तो हमारे पास क्या आया रूट फाइव बाई फाइव। अब देखो कोस एक्स बाई टू आ गया, हम साइन निकाल लेंगे। साइन कैसे निकाल लेंगे कि फॉर्मूला है हमारे पास sine square x by two plus cos square x by two is equal to one. Apply कर दिया हमने, sine square x by two plus cos square x by two, cos square x by two कितना है वन बाई फाइव है हमारे पास, तो हमने इसका वन बाई रूट टू का वन बाई रूट फाइव का स्क्वायर कर दिया इज इक्वल टू वन। ये as it is is equal to इसका स्क्वायर ओपन करेंगे क्या आ जाएगा वन एज इट इज, इसको प्लस है इधर लेके आए माइनस और वन का वन आ जाएगा, रूट फाइव का क्या आ जाएगा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव में से वन जाएगा four, sine square x by two की वैल्यू क्या आ जाएगी four by five. Sine x by two square है, स्केयर को इधर लेके आएंगे रूट हो जाएगा, तो फोर का रूट क्या आ जाएगा टू और फाइव का रूट लगा देंगे और प्लस से माइनस से। एक्स बाई टू हमारा कहाँ लाई करता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में था, फोर्टी फाइव से नाइन्टी के बीच, फोर्टी फाइव से नाइन्टी के बीच है तो इट मीन्स फर्स्ट क्वाड्रेंट है, और फर्स्ट क्वाड्रेंट है तो सभी के सभी कैसे हैं पॉजिटिव है, तो क्या लिख देंगे, sine x by two is equal to two by root five multiply rationalisation कर दिया root five by root five, क्या आ जाएगा टू रूट फाइव और नीचे क्या आ जाएगा फाइव। अब हमारे पास हमें क्या निकालना था, tan x by two, sine x by two divided by cos x by two. Sine x by two की वैल्यू क्या आई, two root five by five आ जाएगी, और इसको अगर हम यहाँ से लेते हैं तो क्या आ जाएगी टू बाई रूट फाइव, और कोस एक्स बाई टू की वैल्यू क्या है one by root five, root five से रूट फाइव कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा two by one, two by one क्या होता है टू। तो हमारे पास क्या आ जाएगा साइन एक्स बाई टू कितना है two root five by five, cos x by two कितना है रूट फाइव बाई फाइव, और टेन एक्स बाई टू कितना आ गया हमारे पास से टू। ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट। नेक्स्ट है question number nine, find sine x by two, cos x by two and tan x by two. तीनों फाइंड करेंगे। For cos x is equal to cos x हमें दिया हुआ है minus one by root three, one by root three दे रखा है, one by three, x in quadrant third, third quadrant में अगर लाई करता है तो थर्ड क्वाड्रेंट में हमारे पास क्या कंडीशन है, कौन पॉजिटिव है, ओनली टेन और कॉट पॉजिटिव है थर्ड क्वाड्रेंट में, और कॉस कैसा होगा, नेगेटिव, नेगेटिव है तो आपको सिंबल नेगेटिव का दे रखा है। देखते हैं कैसे। अभी तक तो हमारे पास एक्स है वो कहाँ से कहाँ तक लाई करता है, थर्ड क्वाड्रेंट। थर्ड क्वाड्रेंट में क्या है, पाई से लेके थ्री पाई बाई टू, तो क्या है एक्स हमारा कहाँ से कहाँ लाई करता है, पाई से थ्री पाई बाई टू। फिर एक्स बाई टू है, एक्स बाई टू इसका हाफ कर देंगे, इसका हाफ हो जाएगा और इधर भी इसका हाफ हो जाएगा, थ्री पाई बाई फोर आ जाएगा। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, पाई बाई टू से लेके थ्री पाई बाई फोर तक आ जाएगा। थ्री पाई बाई फोर को हम ओपन करेंगे, कैसे ओपन करेंगे, थ्री एज इट इज, पाई की वैल्यू वन एटी रख देंगे और four as it is, four four जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, मल्टीप्लाई करो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फोर जा ट्वेल्व और वन थर्टीन, वन थर्टी फाइव, और ये कितना है नाइन्टी, नाइन्टी और वन थर्टी फाइव किसके बीच में लाई करेगा हमारे पास, ये हमारे पास नाइन्टी है और ये हमारे पास वन एट्टी है, तो किसके बीच में लाई कर गया, वन एट्टी और नाइन्टी के बीच में कौन है, वन थर्टी फाइव। तो नाइन्टी और वन थर्टी फाइव के बीच में अगर लाई करेगा तो किस क्वाड्रेंट में होगा, सेकंड क्वाड्रेंट में होगा। सेकंड क्वाड्रेंट में कौन पॉजिटिव है, ओनली साइन और कोसेक पॉजिटिव है। Therefore cos x by two and tan x by two are negative, where sine x by two is in positive. यहाँ पे टेन और कोस नेगेटिव होंगे but sine x by two कैसा आएगा, पॉजिटिव। अब गिवन में देखो क्या दे रखा है, cos x is equal to minus one by three, cos x का हमने फॉर्मूला लगा लिया one minus two sine square x by two, ये भी हमारे पास फॉर्मूला है cos 2x का, अप्लाई किया, sine square x by two इधर रख लिया, इसको इधर लेके आए पॉजिटिव हो गया और इसको इधर ले आएंगे नेगेटिव हो जाएगा, क्या आ जाएगा one minus cos x, two इधर मल्टीप्लाई था इधर आएगा डिवाइड में आ जाएगा, तो sine square x by two is equal to one minus cos x की वैल्यू क्या है minus one by three by two, minus minus plus हो जाएगा one plus one by three by two, इसको करेंगे थ्री प्लस थ्री वन जा three, three plus one four, four by three by two आ जाएगा और इसको कैंसिल कर देंगे क्या आ जाएगा two by three. Sine x by two हमारे पास क्या आ जाएगा, स्क्वायर को इधर लेके गए रूट हो जाएगा root two by root three. अब sine x by two is equal to root two by root three, rationalization कर दिया रूट थ्री से <clears throat> टू और थ्री की मल्टीप्लाई क्या आ जाएगा रूट सिक्स और रूट थ्री रूट थ्री कितना आ जाएगा आपके पास से थ्री। Cos 2x, अब देखो cos x का हमारे पास एक फॉर्मूला क्या है two cos square x by two minus one, ये अप्लाई कर देंगे तो cos square x by two is equal to, इसको एज it is रख लिया, वन को इधर लेके आए प्लस हो जाएगा वन प्लस cos x और डिवाइड में two, one plus cos x की वैल्यू क्या है minus one by three by two, minus आ जाएगा plus minus minus three one जा थ्री, थ्री में से वन जाएगा two, two by three divided by two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, cos square x by two क्या आया one by three. Cos x by two की वैल्यू क्या आ जाएगी, इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास वन बाई थ्री है, अगर स्क्वायर को उधर लेके आए तो क्या आ जाएगा आपके पास से रूट हो जाएगा वन बाई रूट थ्री। और cos x by two, cos x by two का कैसा है नेगेटिव है तो हम क्या लेंगे इसको नेगेटिव लेके चलेंगे। Cos x by two is equal to minus one by root three, rationalization कर देंगे root three by root three. अब ऊपर क्या आ जाएगा minus root three, root three से कैंसिल होके क्या आ जाएगा three. Tan x by two क्या है हमारे पास sine x by two divided by cos x by two. Sine x by two की वैल्यू हमारे पास क्या आई थी root two by root three और cos x by two की वैल्यू क्या आई minus one by root three, root three से रूट थ्री कैंसिल क्या आ जाएगा माइनस से रूट टू। यही हमें निकालना था कि sine x by two, cos x by two and tan x by two. Sine x by two आ गया root six by three, cos x by two minus root three by three और tan x by two minus से टू आ जाएगा आपके पास। नेक्स्ट है हमारे पास question number 10, find sine x by two, cos x by two and tan x by two four. Sine x is equal to one by four. Sine x हमारे पास कितना है वन बाई फोर है और x किस क्वाड्रेंट में लाई करता है सेकंड क्वाड्रेंट में। अगर सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है तो साइन कैसा होगा पॉजिटिव, इसीलिए साइन पॉजिटिव दे रखा है। सेकंड क्वाड्रेंट कहाँ से कहाँ तक होता है पाई बाई टू से पाई तक। X is in the quadrant second, x हमारे पास कहाँ से कहाँ लाई करेगा पाई बाई टू से पाई। अब x का हाफ कर देंगे, इसका हाफ क्या आ जाएगा पाई बाई फोर, इसका x बाई टू और पाई का half pi by two. Pi by four कितना होता है फोर्टी फाइव और ये कितना हो गया नाइन्टी। तो हमारा x बाई टू कहाँ से कहाँ तक लाई करेगा फोर्टी फाइव से 90 और 45 से 90 हमारा किस क्वाड्रेंट में होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो साइन कॉस सब कैसे आएंगे, पॉजिटिव आएंगे। कैसे, देखो गिवन है हमारे पास sine x is equal to one by four. Sine x का हमारे पास फॉर्मूला है cos square x is equal to one minus sine square x is equal to one minus sine square x का फॉर्मूला साइन स्क्वायर एक्स है, साइन एक्स हमारे पास वन बाई फोर है, उसका स्क्वायर कर देंगे one minus one by sixteen, sixteen one जाए सिक्सटीन और सिक्सटीन में से वन जाएगा fifteen by sixteen. Cos x हमारे पास क्या आया, अब स्क्वायर था उधर लेके जाएंगे रूट हो जाएगा, माइनस रूट फिफ्टीन और सिक्सटीन का क्या हो जाएगा फोर। अब कोस हमारा सेकंड क्वाड्रेंट में कैसा है, नेगेटिव है, इसलिए हमने क्या लिया minus root fifteen by four. अब देखो कोस एक्स आ गया हमारे पास है, कोस एक्स से हम फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं हाफ के लिए। कोस एक्स के लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या था, पीछे उसमें हमने यूज़ भी किया था कि cos x is equal to क्या आ जाएगा हमारे पास one minus two sine square x by two. ये फॉर्मूला अप्लाई कर दिया हमने cos x is equal to. अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, इसको अपोजिट साइड लेके गए प्लस हो गए sine square x by two, इसको इधर लेके आए वन माइनस कॉस एक्स और मल्टीप्लाई था डिवाइड में आ गया टू, तो क्या आ जाएगा one minus cos x, cos x की वैल्यू क्या है minus root fifteen by four divided by two. अब देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फोर एलसीएम ले लेंगे, फोर वन जा फोर प्लस रूट फिफ्टीन और फोर टू जा एट आ जाएगा, sine x by two four plus root fifteen by eight आ जाएगा, स्क्वायर था इधर लेके आए रूट हो जाएगा, ये हमारे पास रूट करने के बाद आया four plus root fifteen by eight. अब देखो साइन एक्स बाई टू आ गया, एट है हमारे पास, एट का अगर हम टू से मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि एट टू जो सिक्सटीन, सिक्सटीन किसका हो जाएगा हमारे पास फोर का, तो हमने टू से मल्टीप्लाई कर लिया, टू से मल्टीप्लाई करने के बाद क्या है टू फोर जा eight plus two root fifteen divided by sixteen, और सिक्सटीन किसका हो जाएगा फोर का, तो साइन एक्स बाई टू क्या आया eight plus two root fifteen by four. उसके बाद हमारे पास क्या है cos square x by two का फॉर्मूला क्या है one plus cos x by two is equal to one plus cos x का क्या है plus minus root fifteen by four divided by two. अब देखो एलसीएम ले लेंगे, प्लस माइनस से माइनस आ जाएगा, फोर वन जा फोर माइनस रूट फिफ्टीन और फोर टू जा एट आ जाएगा एलसीएम में। Cos x by two square को उधर लेके गए रूट हो जाएगा four minus root fifteen by eight, फिर इसको भी टू से मल्टीप्लाई कर दिया, क्या आ जाएगा टू फोर जा एट माइनस टू रूट फिफ्टीन और टू एट जा सिक्सटीन, सिक्सटीन किसका आ जाएगा हमारे पास फोर का। कॉस एक्स बाई टू हमारे पास क्या आया eight minus two root fifteen.
divided by sixteen आ जाएगा। Cos x by two is equal to eight, root हमारे पास एज इट इज रहेगा, eight minus two root fifteen, sixteen का क्या आ जाएगा आपके पास से फोर आ जाएगा। Tan x by two, tan x by two किसके इक्वल होता है, sine x by two divided by cos x by two. Sine x by two हमारे पास ये है, कॉस एक्स बाई टू ये है, फोर से फोर कैंसिल कर दिए, ये क्या आ जाएगा root eight plus two root fifteen और root eight minus two root fifteen. अब देखो इसको एज इट इज लिख सकते हैं क्योंकि दोनों का अलग अलग रूट है, पूरे को रूट के अंदर लिख लिया और रेशनलाइजेशन कर दिया डिनोमिनेटर का। यहाँ माइनस है तो किससे कर देंगे प्लस से, eight plus two root fifteen और नीचे भी क्या आ जाएगा eight plus two root fifteen. A plus b into a plus b क्या आ जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर और नीचे क्या आ जाएगा a square minus b square, इसके स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, क्या आ जाएगा eight plus two root fifteen divided by square root as it is, eight का स्क्वायर सिक्सटी फोर माइनस टू का स्क्वायर फोर और रूट फिफ्टीन का फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटीन। ऊपर क्या आएगा eight plus two root fifteen और सिक्सटी फोर में से सिक्सटी जाएगा फोर, फोर किसका होता है टू का, ऊपर से हमने टू कॉमन ले लिया तो क्या आ जाएगा फोर, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, फोर प्लस रूट फिफ्टीन और टू से टू कैंसिल हो गया। साइन एक्स बाई टू हमारे पास ये है, cos x by two minus में आ जाएगा और टेन एक्स बाई टू क्या आया फोर प्लस रूट फिफ्टीन। ये थी हमारे पास एक्सरसाइज चैप्टर थ्री की miscellaneous exercise. Okay, thank you.